क्योंकि 2014 में यह निर लिए गया था कि अंतराष्टी अस्तर का क्रिकेट एस्टेडियम बनेगा और जो बिहार से बाहर जाकर करके स्टगल करते हैं वो अपने बिहार में स्टगल करेंगे बिहार में काम करेंगे उनका बंबया का खर्चा बचेगा और कलाकारों को रोजगार मिलेगा उस हिसाब से इस्टूडियो का अंदिरमाण होना चाहिए था वो भी रहा है लेकि इस गती से होना चाहिए उस गती से नहीं हो रहा है अब यह सवाल आप नितिश कुमार जी से पूछें कला संस्कृति मंत्री जी से पू कि बाल मिकी नगर बने फिल्म इस्टूडियो नहीं बनी राजगीर चली गई मेरा उससे प्राब्लम नहीं है मेरा ये प्राब्लम है कि 2014 से जो काम शुरू हुआ वो 2022 तक पुरा नहीं हुआ ये जो प्रगती है ये जो निर्माण की गती है उससे मैं संतुष्ट नहीं जो ब्यवस्था है उस ब्यवस्था में कितनी गड़ बड़ी है कि तमाम एक्जबीटर जो है जो सिनेमा का मालिक है अपना सिनेमा हौल तड़वा करकर कोई गुदाम बना लिया है कोई मौल बना लिया है और इस तरह से जहां भोजपुरी एक साथ 300 सेंटरों में रिलिज ह होती थी अब भोजपुरी का ये हाल है कि 30, 35, 40 सेंटर बहुत है बीजीपी विधायक बिन बिहारी ने मुख्यमंत्री नितीश कुमार और बिहार कला संस्कृती मंत्री पर जम कर निशाना सादा है उन्होंने कहा कि बिहार में जस तरह से फिल्म सिटी निर्मान का मैंने गाज किया उसकी गती काफी धीमी है कहीं न कहीं ये बिहार सरकार की बिधी बिवस्ता और कला संस्कृती बिभाग की नकाम यो को दरसाता है पहले सुनिए बीजीपी विधायक बिने बिहारी को इनका क्या कुछ कहना है लेकिन मैं सच को सच और जूट को जूट भी बोलने की हिमत रखता और बोलते रहता हूं मुख्यमंत्री जी से नराजगी की बात मैं आपके शब्दों नहीं कह सकता हूं मैं यह कह रहा हूं कि जिस हिसाब से उसके निर्माण कारे चल रहे हैं उससे मैं संतुष्ट नहीं क्योंकि 2004 में यह निर्णाय लिया गया था कि अंतराष्टी अस्तर का क्रिकेट एस्टेडियम बनेगा और जो बिहार से बाहर जाकर के स्टगल करते हैं वो अपने बिहार में स्टगल करेंगे बिहार में काम करेंगे उनका बंबई का खर्चा बचेगा और कलाकारों को रोजगार मिलेगा उस हिसाब से सोथी सभी सिनेमा घरों में आ जाएगी, वैसे सिदेपा घरों की संख्या के बारे में आप लोग को भी मालूगों कि शरकार की जो ब्यवस्ता है, उस ब्यवस्ता में इतनी गड़ बड़ी है कि तमाम एक्जवीटर जो है, जो सिनेमा का मालिक हैं, अपना सिनेमा हौल तुड़ा कर कोई गुदाम बना लिया कोई मॉल बना लिया और इस तरह से जहां भोजपुरी एक साथ 300 सेंटरों में रिलिज होती थी अब भोजपुरी का यह हाल है कि 30 35 40 सेंटर बहुत है क्योंकि अब थियेटर ही नहीं है कि इस सरकार को मांते हैं कि सरकारने कभी एक्जीपीटरों के साथ बढ़ करके बातें नहीं की उनको व्यक्तिमएं रिकम euh realize सरकार को दोशी मांता अच्ट सब्सक्राइं को दोशी मानेंगे हैं मुख्य मंतरी है क्या मैं फास्मयस में ना म Kens पूनिए मैं यहा एक पोलिटिकल बडी के हैसियत से नहीं बेठा outcome मेरा इस फिल्म से रिष्टा है मैं इस फिल्म का गितकार हूँ संवाद लेकड़ब मैं कहूंगा कि जिस समय मंतरी था उस समय और नीव पडई मेरी बात सुनी गई तो समय एक फिल्म स्टूडियो और एक इंटरनेस्टरल अस्तर का स्टेडियम क्रिकेट के लिए बनाने की बात वी और मैं वो चाहता था कि स्टेडियम बने तो मोईनूलह के स्टेडियम की जगा बने लेकिन मेरी बात नहीं रही राजगीर चली गई मैं चाहता था कि बालमिकी नगर बने फिल्म स्टूडियो नहीं बनी राजगीर चली गई मेरा उससे प्रब्लम नहीं है मेरा ये प्रब्लम है कि 2014 से जो काम शुरू हुआ वो 2022 तक पुरा नहीं हुआ ये जो प्रगती है ये जो निर्मान की गती है उससे मैं संतुष्ट नही दरसल बिने बिहारी आज अपनी फिल्म के प्रमोशन करने पहुशे हुए थे इस दोरान उन्होंने बिहार में फिल्म सीटी के निर्मान को लेकर नराजगी जाहिर किये इसके लिए उन्होंने मुख्यमंतरी नितीश कुमार और बिहार कला संस्कृती मंतरी को जिम्मेदार ठाराया है बिने बिहारी ने कहा कि 2014 में मैं मंतरी बना मेरे ही पर्यास से बिहार में यह काम किया गया मेरे इक्षा थी कि बिहार में स्टीडियो फिल्म सीटी और एक अंतरास्टी किर्केट मैदान बने मैं चाहता था कि फिल्म इंडस्टी का स्टीडियो बालमी की नगर में बने लेकिन मुख्यमंतरी नितीश कुमार उसे राजगीर में बनाने का फैसला लिए सीम को इस बात की जनकारी कहा सी होगी कि फिल्म सीटी बनाने के लिए टेंप्रेचर भी माइने रखता है मिने बिहारी ने कहा कि मुख्यमंतरी नितीश कुमार अगर राजगीर में फिल्म सीटी बनाना चाहते हैं तो इसे जल्द बनाए आठ साल से यह काम लटका हुआ है लेकिन इस पर किसी का ध्यान नहीं जा रहा है मुख्यमंतरी से नराजगी को लेकर विधायक ने कहा कि बात नराजगी की नहीं है लेकिन जिस गती से निर्मान कार चल रहा है मैं उससे संतूष्ट नहीं हूँ बेरो रिपोर्ट लाइफ बिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें